एक बार फिर से आज की इस वीडियो में हम current affairs को लेकर जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यू हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। ये पार्ट टू रहने वाला है। पार्ट वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसका जो पीडीएफ था वो भी आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया था। आज पार्ट टू की तरफ बढ़ने वाले हैं। आज कल से ज़्यादा क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि 15 क्वेश्चन हम अभी तक डिस्कस कर चुके थे, सेकंड पार्ट में हम क्वेश्चन नंबर 16 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में कहा गया है, which state won the best state award at National Water Awards 2022। National Water Awards 2022 में दिए गए। इसमें बेस्ट स्टेट का अवार्ड किसे दिया गया? यूपी, राजस्थान, तमिलनाडु या फिर राजस्थान। राजस्थान दो बार देखने को मिलेगा, बट कोई बात नहीं। बेस्ट स्टेट का अवार्ड किसको दिया गया? अगर आपको नहीं पता लगता, जैसे आपने ये क्वेश्चन देख लिया, पीडीएफ देख लिया, आपको नहीं पता लग रहा इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या है, हालांकि सीक्वेंस में है, बट फिर भी अपने यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, एक्स्ट्रा डिटेल्स देखने को मिल रही हैं। President of India Ramnath Kovind ji की बात करें, उस टाइम पे वो प्रेसिडेंट थे, तो third national water awards present करे गए थे और जल शक्ति अभियान लॉन्च करा गया था। फिर नेशनल वाटर अवार्ड्स के बारे में बताया गया है, ये 2018 में शुरू हुए थे। और फिर बेस्ट कैटेगरी की बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें, उन्हें बेस्ट, बेस्ट स्टेट फिर फर्स्ट प्राइज दिया गया। सेकंड नंबर पे राजस्थान और थर्ड नंबर पे तमिलनाडु था। तो आप यहाँ पर अगर ऑप्शंस की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है यूपी, राजस्थान, तमिलनाडु, सीक्वेंस वाइज दिया हुआ। पहले जो स्टेट से बेस्ट अवार्ड दिया गया वो यूपी है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगर हम बात करेंगे बेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी रही है, वो मुजफ्फरनगर रही है। ओवरऑल जो है वो मुजफ्फरनगर, और नॉर्थ साइड की बात करेंगे वहाँ पे ऑब्वियस सी बात है मुजफ्फरनगर ही हो जाएगा यूपी की अगर हम बात करें। और पंजाब के शहीद भगत सिंह नगर को भी बेस्ट डिस्ट्रिक्ट का अवार्ड दिया गया है। आगे चलते हैं, आज के सेकंड क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है recently AISCD got the approval to host the first world deaf T twenty cricket championship. ये जब हम current affairs डिस्कस कर रहे हैं January 2022 के कर रहे हैं, आपको पता है हम January से स्टार्ट कर चुके थे, तो January 2022 के जो भी पेंडिंग current affairs हैं आज की वीडियो में वो कवर कर रहे हैं। तो first world deaf T twenty cricket championship की बात करेंगे, वो कहां पर होने जा रही थी, अप्रूवल मिला था बिहार, यूपी, केरला या फिर असम। तो केरला में होने जा रही थी। हम डिटेल्स देख लेते हैं इसके बारे में। जो ए I S C D की हम बात करें तो उसका मतलब है All India Sports Council of the Deaf. इन्हें अप्रूवल मिला था, किसकी तरफ से अप्रूवल मिला है? आई सी एस डी यानी कि International Committee of Sports for the Deaf की तरफ से अप्रूवल मिला है कि वो पहला world deaf T twenty cricket championship करवाएं केरला में। तो आपको डिटेल्स देखने को मिल गई हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। आगे चल लेते हैं और कवर कर लेते हैं। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सामने स्क्रीन में है, First black actor to win Academy Award, पहले ब्लैक एक्टर जिन्हें एकेडमी अवार्ड या ऑस्कर अवार्ड की बात करोगे वो जीते थे, जो सिडनी पोइटर नाम है, उनकी डेथ हुई थी January 2022 में। ये कौन सी कंट्री को बिलोंग करते थे? साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश, यूएसए या फिर जिम्बाब्वे। अब देखो, हो सकता है आपके दिमाग में आपको गैस वर्क करना को, तुक्का मारना को, बोलेगा ब्लैक एक्टर थे तो साउथ अफ्रीका के भी हो सकते हैं या वो जिम्बाब्वे के भी हो सकते हैं, लेकिन वो थे कहाँ के? यूएसए के थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी उनके बारे में डिटेल्स बताई गई यहाँ पे। <clears throat> हालांकि भाई यूएसए नाम आपको देखने को नहीं मिल रहा है, बट आपको याद रखें कि यूएसए के वो रहने वाले थे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। The forest department of which state has launch the app urban forest park? कौन से स्टेट के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च करी थी? उस मोबाइल ऐप का नाम था urban forest park. Telangana, MP, Kerala या फिर असम। तो तेलंगाना यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे बताना चाहूँगा, हमेशा की तरह current affairs हम सभी कैटेगरी कवर कर रहे हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स की कैटेगरी हो, चाहे वो अपॉइंटमेंट्स हो, चाहे वो मोबाइल ऐप हो, चाहे किसी की डेथ हुई, चाहे कोई इंपॉर्टेंट डे है, इस तरह के सभी जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, चाहे बुक्स वगैरह होंगी, वो सभी के सभी टॉपिक्स हम कवर करते हैं। तो एसएससी ने आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, आपके ये काम आने वाले हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर तेलंगाना बता दिया। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हैदराबाद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने एक मोबाइल ऐप लाई जो सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी। अर्बन फॉरेस्ट पार्क के नाम से एप्लीकेशन है और यहाँ पर कहा गया है कि इस एप्लीकेशन की बात करेंगे जो भी पार्क्स वहाँ पर उनके सभी डिटेल्स बताई जाएंगे, जो भी विजिटर्स होंगे, टिकट फी कितनी है, स्पेशल फीचर्स क्या हैं पार्क के, ये डिस्टेंस कहाँ कितना है, आपकी आपसे कितनी दूरी पर वो पार्क है, तो सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड कर जाएगी अर्बन फॉरेस्ट पार्क एप्लीकेशन की हेल्प से। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Who has been appointed as the Vice President of Asian Infrastructure Investment Bank? AIIB यानी कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात करेंगे, इनका वाइस प्रेसिडेंट किसे अपॉइंट करा गया? ऑप्शन आपके सामने है, बट सही आंसर जो है वो उर्जित पटेल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात करेंगे, इसकी डिटेल्स बताई गई हैं। करंट लिस्ट में 105 मेंबर हैं, सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल रही हैं। एशिया में 42 में 26 यूरोप से मेंबर आते हैं। और उसके बाद आप आगे और इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करेंगे, फॉर्मेशन 2016 में हुई थी, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। हेडक्वार्टर बीजिंग में है, तो कहीं से भी क्वेश्चन बन जाएगा, आप आराम से कवर कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं, बस आपने एक काम करते जाना, जितना हो सकता है वीडियो को शेयर करते जाओ, आपकी तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, क्योंकि ये current affairs किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो आपके काम आने वाले हैं। आपकी तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, हम एक दिन के 50 50 60 60 क्वेश्चन भी डिस्कस करना स्टार्ट कर देंगे। Who has won the Melbourne Summer Set One Trophy 2022? Melbourne Summer Set One Trophy 2022 की बात करें, इसके विनर कौन रहे? ऑप्शन आपके सामने है। सिंगल्स में राफेल नडाल रहे थे, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक बार चेक भी कर लेते हैं। मेलबॉर्न समर सेट की डिटेल्स बताई गई हैं। एडिशन ये फर्स्ट एडिशन था इस बार इसका।
प्राइस मैंने आपके सामने दिखाई गई, बट इंपॉर्टेंट है लोकेशन कहाँ पर हो, ऑस्ट्रेलिया में। मेन सिंगल में विनर कौन है, राफेल नडाल। और वुमेन सिंगल की बात करें सेमोना यहाँ पे जो है वो विनर रही है। और मेंस डबल का भी वुमेन्स डबल का भी डिटेल्स आपको देखने को मिल रही है। आगे चल लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Jammu and Kashmir government has signed a MOU with Century Financial. Jammu Kashmir government की बात करें, एमओयू साइन करा था किसके साथ, सेंचुरी फाइनेंशियल के साथ। क्या हुआ था भाई, सेंचुरी फाइनेंशियल ने कहा कि हम हंड्रेड मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करेंगे जम्मू कश्मीर में। जो सेंचुरी फाइनेंशियल कंपनी की बात करेंगे जो भी कहाँ की है, जापान, रशिया, यूएसए, दुबई, तो ये दुबई की है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर देख भी सकते हो, यहाँ पर ये दुबई की बात करे जा रहे हैं, टूरिज्म को प्रमोट करने के जम्मू कश्मीर में ये इतने इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। होटल्स की बात करेंगे या जो भी ट्रांसपोर्ट वगैरह हो गया, इनके लिए इन्वेस्टमेंट की बात करी जा रही थी, जिससे टूरिज्म को मतलब एक तरह से तो बढ़ावा मिलेगा ना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 की बात कर लेते हैं। Who is the author of a new book titled Fearless Governance? ये ऑथर कौन है इस बुक के, जिसका नाम है फियरलेस गवर्नेंस? तो ऑप्शन आपके सामने कई सारे हैं, बट किरण बेदी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको बताना चाहूँगा हमारा Instagram jklatestinfo के नाम से है, फेसबुक पेज भी हमारा इसी नाम से है, वहाँ पे जाके हमें फॉलो कर सकते हो, ट्विटर भी इसी नाम से, क्योंकि Instagram फेसबुक की बात करेंगे हम आपके यूट्यूब से हटकर वहाँ पे वीडियोस लाते हैं, शॉर्ट वीडियोस जो एक मिनट डेढ़ मिनट की रहते हैं, जहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है, जो भी चल रहा है इस टाइम इंडिया में या फिर जो हमारे हमसे रिलेटेड जो भी ज़रूरी चीज़ होती है वो सारी डिस्कस वहाँ पर करी जाती हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे आपको देखने को मिल जाएगा the book Fearless Governance by doctor Kiran Bedi, जो पहले गवर्नमेंट रह चुके पुडुचेरी वगैरह की, इस तरह की सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल रही है। इस बुक में क्या क्या है वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप एक्स्ट्रा डिटेल्स आराम से पढ़ सकते हो बैठ के, तो नहीं पढ़ना तो कोई बात नहीं, आपकी अपनी मर्जी है। India's largest electric vehicle EV charging station has been inaugurated in which city? India का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन जो है वो कौन सी सिटी में इसको इनॉग्रेशन करा गया? तो गुड़गांव में इनॉग्रेशन करा गया था, जिसे आज गुरुग्राम भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिटेल्स की अगर हम बात करें आपको ये देखने को मिल रहा है चार्जिंग स्टेशन, तो यहाँ पर आप कहोगे कि इंडिया का जो largest electric vehicle charging station है जिसमें 100 चार्जिंग पॉइंट हैं फोर व्हीलर वाले, वो सेक्टर 52 में कमीशन करा गया था। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, इससे पहले नवी मुंबई में सबसे बड़ा था, लेकिन नवी मुंबई को पीछे छोड़कर गुड़गांव गुरुग्राम की बात करेंगे वो सामने आगे आ चुका है, आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट पर्सन, ये नाम आपको देखने को मिला स्टेटनो डी ला, जो भी नाम आपको देखने को मिला, इतना लंबा नाम पता नहीं क्या नाम रखा गया यहाँ पर। इनकी डेथ 112 की एज में हुई है। ये कहाँ को बिलोंग करते थे? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, ये स्पेन को बिलोंग करते थे। 112 साल की उम्र में डेथ हुई है भाई साहब। तो ये कहाँ के रहने वाले थे आपसे वो पूछा गया, स्पेन के रहने वाले थे। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा डिटेल्स भी प्रोवाइड करें। एक तरीके से देखा जाए तो 112 साल के नहीं थे, यहाँ पर आप देखोगे 112 साल और 341 दिन, यानी कि लगभग 113 साल के थे जब उनकी डेथ हुई यहाँ पर। तो रिकॉर्ड है भाई ओल्डेस्ट पर्सन लिविंग मेल का, तो अच्छी बात है भाई, इतना इतनी देर तक जीना, वो भी इस ज़माने में। तो आगे करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की बात कर लेते हैं। Who has been roped in as the new chairman of IFFCO? IFFCO के नए चेयरमैन कौन बनाया गया कि इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव की बात करेंगे, इसके नए चेयरमैन किसे बनाया गया? ऑप्शन आपके सामने है, तो दिलीप संघानी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इफ्को की बात करेंगे तो फाउंडेशन 1967 में हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, चेयरमैन आपको देखने को मिल गए यहाँ पर, तो ये चेयरमैन यहाँ पे अपॉइंट करे गए थे। इस तरीके से इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने आ चुकी हैं। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसी YouTube Channel पर कई सारी प्लेलिस्ट बनाई गई है, वहाँ पर current affairs की प्लेलिस्ट भी बना दी जाएगी, वहाँ पर जाकर वीडियोस को देख सकते हो। Sara Gill has become the first transgender doctor of which country? Sara Gill की बात करेंगे, पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बन चुकी हैं। ये कौन सी कंट्री की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बने आपसे वो पूछा गया है, तो पाकिस्तान यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिले, तेईस साल ट्वेंटी थ्री की एज है, फर्स्ट ट्रांसजेंडर गर्ल हैं जो कि डॉक्टर बन चुके हैं पाकिस्तान के। तो एमबीबीएस डिग्री जो कंप्लीट की थी कहाँ से करी थी, वो सारी डिटेल्स यूनिवर्सिटी ऑफ कराची आपको डिटेल्स देखने को मिल रही हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात कर लेते हैं। India's first district good governance index, India का पहला डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स जो है वो कहाँ भाई, यहाँ से ऑप्शन 20 डिस्ट्रिक्ट की लॉन्च करेगा, तो 20 डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। वहीं से आपको हिंट मिल गई थी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उसकी एक्स्ट्रा डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। India's first para badminton academy has been set up in which city? India की पहली पैरा बैडमिंटन एकेडमी जो है वो कौन सी सिटी में सेटअप करा गया उसका? चेन्नई, हैदराबाद, लखनऊ या पुणे? तो फर्स्ट पैरा बैडमिंटन एकेडमी का जो सेटअप है वो लखनऊ में करा गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा दो हज़ार चौबीस के पैरा ओलंपिक्स की तैयारी करवाई जा रही है, इसलिए पैरा बैडमिंटन एकेडमी जो है लखनऊ में सेटअप करी गई है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट आंसर हो गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात कर लेते हैं। कल फिफ्टीन क्वेश्चन डिस्कस किए थे ना, चलो। Which award was recently rejected by the former CM of West Bengal Buddhadeb Bhattacharya? कौन सा अवार्ड जो है वो सीएम रह चुके हैं बंगाल के, जो वेस्ट बंगाल के पहले सीएम थे बुद्धदेव भट्टाचार्य, एक अवार्ड को रिजेक्ट करा गया, वो कौन सा अवार्ड आपसे वो पूछा गया। हो सकता है कि आपसे आपसे पूछा जाए कि कौन से ये जो, जो भी अवार्ड का नाम देके बोला जाएगा रिजेक्ट कर गया था कि सीएम थे वो बंगाल के, वो कौन से नाम से भी पूछा जा सकता है, कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। या पूछा जा सकता है इनका नाम दिया होगा, इन्होंने एक अवार्ड रिजेक्ट किया था, ये कहाँ के सीएम रह चुके थे, तो वेस्ट बंगाल के सीएम रह चुके थे। तो कौन सा अवार्ड रिजेक्ट किया था एक बार पढ़ लेते हैं इसके बारे में, आपको सामने देखने को मिल रहा है। Refuse to accept Padma Bhushan, third highest civilian award, ये अवार्ड इन्होंने लेने से रिजेक्ट कर दिया था, मना कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर ये कौन सा, पद्म भूषण, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से Instagram सामने आ गया, तो अगर अभी तक नहीं फॉलो करा जाके जरूर फॉलो कीजिएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Social worker and Padma awardee Shanti Dev ji has died in January 2022।
सोशल वर्कर और पद्मा अवार्डी शांति देवी जी की बात करेंगे, उनकी डेथ भी January 2022 में हुई है। वो कौन से मूवमेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था? ये सारे मूवमेंट के आपको नाम देखने को मिले, इसमें एक इंपॉर्टेंट है भूदान मूवमेंट, इसमें उन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट करा था, एक तरह से कह सकते हो। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। भूदान मूवमेंट की बात करेंगे आचार्य विनोद भावे, अगर आपको पता होगा तो इनकी थोड़ा स्टार्ट करेगा था, बड़ा इंपॉर्टेंट मूवमेंट आ जाती है। लैंड डोनेशन की बात करेंगे, बड़ा ने स्ट्रगल वगैरह करा था, लगभग देखो travelled all over India over thirteen year duration, इतना ट्रैवल उन्होंने करा था इंडिया में, इतनी सारी लैंड जो है वो गैदर करके फार्मर्स किसानों को दी दी गई थी, है ना, यानी कि लैंड डोनेट करते थे किसानों वगैरह को, इस तरह से करके आप इस तरह से समझ सकते हो फिलहाल इसको, तो आप एक्स्ट्रा डिटेल्स में यहाँ पे पढ़ सकते हो। आगे आपको बताना चाहूँगा SSC GD Test Series की बात करेंगे, अगर SSC GD की तैयारी करवा रहे हो, कर रहे हो, तो यहाँ पे हमने एक SSC GD की टेस्ट सीरीज भी लॉन्च करी, जहाँ पे अभी तक लगभग पाँच छः के करीब मॉक टेस्ट हमने full length mock test upload कर दिए हैं, कई सारे सेक्शनल टेस्ट भी, मिक्स टेस्ट भी हैं। टोटल हम इस जो आपको सामने डाटा दिया गया है हम ये टच करने वाले हैं। तो अभी न्यू ईयर की बात करेंगे, एक सेल भी चल रही है जहाँ पर इसका प्राइस वैसे ही वन फोर्टी नाइन था, टू फिफ्टी प्राइस था, ऑलरेडी डिस्काउंट चलता वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का आपको ये पूरा SSC GD की टेस्ट सीरीज मिल रही थी, हमने इसमें और डिस्काउंट ऐड कर दिया है, अब ये पूरा आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिलने वाला है। इतने सारे मॉक टेस्ट रहने वाले हैं, सेक्शनल टेस्ट रहने वाले हैं, मिक्स टेस्ट रहने वाले हैं। अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हो, एग्जाम में टाइम कम है। और हो गया दस जनवरी के बाद इसका एग्जाम लेट है, जैसे किसी का एग्जाम छब्बीस जनवरी को है तो या पच्चीस जनवरी को है, स्टार्टिंग के चार पाँच दिनों में जो एग्जाम रहेंगे दस जनवरी, ग्यारह जनवरी, बारह जनवरी, हम उसके हिसाब से भी नए मॉक टेस्ट बना के इसमें ऐड करेंगे, ताकि आपको प्रेजेंट जो एग्जाम चल रहा है उसके हिसाब से आप एग्जाम सेट कर सको, एग्जाम की तैयारी कर सको। तो आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में लिंक पिन कर दूंगा, टॉप में रख दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो, या डायरेक्टली आप Aks Classes के नाम से हमारी Application है वहाँ पर भी विजिट कर सकते हो प्ले स्टोर में जाके। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कहा गया है इन January 2022, January 2022 की बात करेंगे तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कौन सा नया डिपार्टमेंट सेटअप करा था, उस नए डिपार्टमेंट का नाम क्या आपको वो बताना है। कई सारे डिपार्टमेंट आपको देखने को मिल रहे हैं, बट उसका नाम था फिनटेक डिपार्टमेंट, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा डिटेल्स आपको देखने को मिल रही है, आप उनको जाके आराम से पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं, आज के 33 क्वेश्चन की बात करते हैं। How many childrens are awarded by Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2022, जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 में दिए गए, इसमें कितने बच्चों को अवार्ड दिया था आपसे वो पूछा गया है। तो इसमें टोटल 29 स्टूडेंट्स को, चिल्ड्रंस को अवार्ड दिया गया था, उनतीस ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्स्ट्रा डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, आप इनको आराम से पढ़ सकते हो। अचीवमेंट्स होती है इनोवेशन, सोशल सर्विस या स्पोर्ट्स की कैटेगरी या ब्रेवरी, कोई भी कैटेगरी में हो सकता है। तो अवार्ड जीता पंद्रह बॉयज सेलेक्ट करे गए थे, फोर्टीन गर्ल्स यहाँ पे सेलेक्ट करी गई थी, जो इक्कीस स्टेट और यूटीज को मिलाकर, तो यहाँ से पंद्रह बॉयज और चौदह लड़कियाँ थी, इनको सेलेक्ट कर गया इसके लिए। और अगर लिस्ट की बात करेंगे स्पेशली हम कहते हैं अगर मैं जम्मू कश्मीर का रहने वाला हूँ तो जम्मू कश्मीर से आरुषि कोतवाल स्पोर्ट्स की कैटेगरी में सेलेक्ट करा गया था। आप देख सकते हो कि स्टेट वगैरह कौन सी है, उनमें किन्हें अवार्ड देगा, वो भी अपने इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि अगर आप अपने स्टेट के इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ से ऐसे क्वेश्चन बन सकता है।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। When is the Meghalaya foundation day observed? Meghalaya foundation day कब होता है आपसे वो पूछा गया, तो 21 जनवरी को होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिर्फ मेघालय ही नहीं, त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय इन तीनों का फाउंडेशन डे सेम 21 जनवरी को होता है। तो आप, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब देश आज़ाद हुआ था उसके बाद इनको इस 21 जनवरी को ही जो है वो फुल फ्लेज स्टेट बन चुके थे, इसीलिए इस दिन फाउंडेशन डे सेलिब्रेट करा जाता है। आगे चलते हैं, in which state Narendra Modi Marg a road has been inaugurated. कौन से स्टेट में नरेंद्र मोदी मार्ग जो है सड़क है उसके इनॉग्रेशन करा गया था, तो सिक्किम में करा गया था। ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्स्ट्रा डिटेल्स आप यहाँ पर आराम से देख सकते हो। आगे चलते हैं, आज के क्वेश्चन नंबर 36 की बात कर लेते हैं। आमिर सुबानी की बात करेंगे, कौन से स्टेट का नया चीफ सेक्रेटरी बनाया गया है, तो ऑप्शन आपके सामने है, तो बिहार का नया चीफ सेक्रेटरी बनाया गया था। डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हो। CM Nitish Kumar appointed 1987 batch IAS officer Amir Subhani as the chief secretary of Bihar, तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 की बात करेंगे। दुर्गा शंकर मिश्रा की बात करेंगे, कौन से स्टेट का चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट करा गया, तो यूपी का ने चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट करा गया था। आप डिटेल्स भी देख सकते हो यहाँ पर। I S, I S Durga Shankar Mishra assumes charge as UP chief secretary, आप ये डिटेल्स भी यहाँ पे जाकर देख सकते हो। बाकी हमारे सभी सोशल मीडिया हैंडल्स जो हैं वो जैसे फेसबुक पेज आपको बता चुका हूँ, Instagram हो गया, ट्विटर हो गया, jklatestinfo के नाम से, इवन हमारा एक YouTube Channel भी इस नाम से है। अभी जिस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ वो Defence and SSC Exam के नाम से है, तो आप जाके फॉलो कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। बाकी Application के बारे में आपको बता भी चुका हूँ, और किसी तरह का डाउट होगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद।